नमस्कार दोस्तों मैं यहां मौजूद हूँ फुपू छीना में ऊपर उज्जिश रिष्रीर महाफ्तार बाबाजी की गूपा के पास जिया दोस्तों आप देख सकते हैं बरब गिर रही है लेकिन फिर भी यहां के श्रद्धालू की श्रद्धा जो है बाबा के लिए इतनी है आप देख सकते हैं हमारे दिव्वे प्रेम सेवा मिशन के श्रद्धालू जन यहां किस तरह से बाबा के दशन हेसी मौजूद है और यह बाबा का मंदिर एक बना हुआ है यहां पर आप सभी इच्चुख होंगे कौन से बाबा की बात कर रहे हैं हम बात कर रहे हैं अवतार बाबा जी की जिनका वर्णन फूर्जे श्रय योगानंदा महाराज कि किताब योगी की आत्म कथा ओटोबायाग्राफी और योगी में मौजुद है कहा जाता है कि भागवत गीता में जो ग्यान कृष्ण ने अर्जुन को दिया है भागवत गीता में वो ही ग्यान आप सिमिलर ग्यान पा सकते हैं क्रिया योग करके क्रिया योग को वामन योग भी कहा गया है क्रिया योग से बहुत सारी ऐसी सिधियां और सिहत आप प्राप्त कर सकते हैं आईए देखते हैं बाबा जी की के हो तहां है यहां पे आप देख सकते हैं बहुती सुन्दा नजारा है यहां पे और बिल्कुल भी पल्यूशन नहीं है यहां नाम मातिस साधी मैं पिछले तीन दिन से यहां मौझूद हूँ और यहां के वातावरन में मौझूद energy का आनंद उठा रही हूँ यहां environment इतना energized है कि आप सोच भी हूँ अब भी अपने भक्तों को दर्शन देते हैं बाबा जी ने कई हजार वर्षों से अभी अपना शरीर नहीं प्यागा है क्यूंकि अनुग्रह किया था उनसे कि आप सर्व व्यापी हैं सर्वमान हैं सब जगा मौझूद हैं तो आप अपना शरीर ना छोड़े तो जो लोग में चुरूप रहे हैं बाबा जी महा अवतार बाबा जी की में बात कर रहे हैं और योगी को अध्यात्म की किताब कहा गया है कि इससे आप किसी तरह की अध्यात्मिस उर्जा प्राप्त कर सकते हैं तो आप ऑटो बायोग्रॉफी जरूर पढ़िएगा उसमें बाबा जी क बनती है और ऐसे यसी ओसदियां होती है जिसके लगाने और खाने मातल से आपके जो भी परिशानिया हैं वो दूर हो जाती है आईए बाबाजी की दुखा के ओर आपको लेके चलते हैं नमस्कार दोस्तों मैं यहां मौजूद हूँ कुकुचीना में हिमालयस के उपस्थित पुझे श्रीश्री महावतार बाबाजी की गुफा में यहां देख सकते हैं बाबाजी की गुफा में अभी अभी मैंने दर्शन की हैं बहुत सारे शद्धालू अभी भी गुफा में द और यहां बरफ गिर रही है बरफ का आनंद ले रही हूं मैं और साथ ही में आप देखिए किस तरह से जगा जो है वह एनरजी एनरजाइज है और अध्यात्मी कूर्जा से उत्तोत है तो दोस्तों अभी हमने दर्शन किये पूर्जे श्री श्री महावतार बाबाजी के आपन दिव्य प्रेम सेवा मिशन के ये शद्धालू किस तरह से इतनी बरफ में भी यहां बाबा के दर्शन हितु आए हैं आपकी भेंट यहां उपस्तित खास एक दिव्य आत्मा से मैं कराना चाहती हूं दिव्य प्रेम सेवा मिशन के संस्थापक श्री आशीश गौतम जी जो बाबा के परम भक्त हैं और कई वर्षों से यहां आ रहे हैं आये उनसे छोटी सी भेंट करते हैं और पूछते हैं कि बाबा के साथ बाबा का साथ और ये त्रिया योग जो है वो कब से इसे अपनाए है और कब से फॉलो कर रहे हैं जब में ग्रेजबेशन के विद्यार्थी था तो 1982 में पहली बार योगी कथा मृत आटो बाइग्रेफिय और योगी किताब पढ़ने को मिली लिए उस समय से ही महाउतार बाबाजी का चित्र देखा और योगी कथा मृत में उनके बारे में वर्नन पढ़ा साथ में लाहिडी मासे के बारें पढ़ा परमंस योगनंजी के बारें पढ़ा बस उसी दिन से उन पर शद्धा आस्था विश्वास उनको इस्ट गुरू आराध्य के रूप में सुईकार कर लिया था और उसके बाद योग संते की, योग गुरू की, योग क्रिया योगी की खोज में अनेक बार हिमाले की और आया, अकेली भी आया, अपने मिट्रों के साथ आया, अपने माली पर शुकों के आया तो देखा दोस्तों आप यहां आईए और इस स्थान की अध्यात्मिक उर्जा का अनंद लीजिए, नमस्कार